हेलो एवरीवन सो अभी तक हमने देखे थे डीएफएस के सारे ट्रेवर्सल क्या थे जो कि binary tree पे प्री ऑर्डर इन ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर ठीक है? उसको हमने अच्छे से डिटेल में देख लिया। अब एक और ट्रेवर्सल आता है जो कि है B F S breadth first search इसके पहले हमने क्या देखा था? डेप्थ फ़र्स्ट सर्च ठीक है? अब इन दोनों के बीच में मैं डिफरेंस ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पे एक बार और बता दूँगा। इसके बाद हम सीधा इसका इंप्लीमेंटेशन में देखेंगे कि इसको इंप्लीमेंट कैसे करें दोनों तरीके से, ठीक है? Recursive और आइटरेटिव दोनों। Recursive उतना चलता नहीं है, उतना फ़ेमस नहीं है। आइटरेटिव इसका बहुत फ़ेमस है है ना? आइटरेटिव तो तुम इतना कर लोगे कि तुम्हें उसका जो कोड है ना वो रट जाएगा। तुम इसके इतने प्रॉब्लम्स कर करवा दूँगा मैं तुमको कि तुमको उसका BFS का कोड ही रट जाएगा आइटरेटिव वो बहुत जगह यूज़ होता है। ठीक है, इस वीडियो में हम Recursive देखेंगे। अगर तुम ये ग्राफ्स वगैरह कर रहे हो तो I am already assuming कि तुमको recursion और backtracking थोड़ा बहुत अच्छे से आता है। अगर नहीं आता है तो I strongly suggest कि उसको अच्छे से मास्टर करो, है ना? है ना, मेरी playlist है, एक recursion की playlist है और backtracking की playlist है, उससे रेफर कर सकते हो, उसमें मैंने बहुत अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स कराए हैं। उसके बाद ही ग्राफ स्टार्ट करो, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो BFS को क्या बोलते हैं? Level order traversal. Level order traversal मतलब देखो, सबसे पहले ये एक लेवल है, ठीक है, ये एक इसको एल वन बोल देता हूँ मैं, है ना, इसको बोल देता हूँ एल टू और इसको बोल देता हूँ एल थ्री, ठीक है। अब ये लेवल कैसे डिसाइड होते हैं? अब मान के चलो एक और, अब ठीक है ये binary tree नहीं रहा क्योंकि मैंने एक और ब्रांच निकाल दी यहाँ से, बट ये ग्राफ तो है ही, ठीक है। BFS सिर्फ binary tree पे नहीं लगता, BFS ओवरऑल ग्राफ्स में लगता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे हम ट्रीज पढ़ रहे हैं, ट्री से क्वेश्चन करने वाले हैं, इसलिए उसका ट्रेवर्सल ज़्यादा ज़रूरी है पढ़ना, ठीक है। अब यहाँ पे मान के चलो मैंने एक और नोड निकाल दी और यहाँ पे बना दिया ये, ठीक है, तो क्या ये लेवल थ्री में आ गया? नहीं, ये लेवल थ्री में नहीं आया है, ये आया है लेवल वन में अभी। तो ये मैंने कैसे डिसाइड किया? देखो ये जो करंट नोड है इससे जितने भी नोड डायरेक्टली कनेक्टेड हैं वो उसके नेक्स्ट लेवल के नोड होंगे। मतलब वन से टू डायरेक्टली कनेक्टेड है, वन से थ्री डायरेक्टली कनेक्टेड है और वन से फाइव डायरेक्टली कनेक्टेड है। इसका मतलब फाइव लेवल टू में आएगा, ठीक है। अब अगर मैंने यहाँ पे एक और बना दिया, इसको बना दिया सेवन, अब ये किस लेवल पे आता है? ये आएगा लेवल थ्री पे। क्यों? क्योंकि टू लेवल टू पे था और सेवन किस पे है? टू से डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो उसका नेक्स्ट लेवल क्या हो जाएगा? लेवल थ्री। अगर मैं इसको रूट मान रहा हूँ तो ठीक है, तुमको लेवल जीरो बोलना है, जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग के हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं लेवल वन बोल रहा हूँ, तुम्हें जो बोलना है, बट नंबरिंग ऐसे ही होगी, जो डायरेक्टली कनेक्टेड है वो नेक्स्ट लेवल पे आएंगे और इसी तरीके से हम ट्रेवर्स करेंगे, ठीक है। तो इनको मैं मिटा देता हूँ, है ना, क्योंकि यहाँ पे हम binary tree से डील कर रहे हैं तो ये सब नहीं होना चाहिए यहाँ पे, ये सब इलस्ट्रेशन के लिए था। अब मान के चलो अगर मुझे इसका ट्रेवर्सल करना है, ठीक है, इसका LevelOrderTraversal करना है, मतलब ये ट्री का LevelOrderTraversal प्रिंट करना है, तो मैं क्या करूँगा, इसके लिए क्या LevelOrderTraversal होना चाहिए? One two three four five six.
ऐसा रहेगा, ठीक है। वन के बाद फिर टू, फिर टू से थ्री, फिर थ्री से इस नए लेवल पे आऊँगा मैं, ऐसे आऊँगा, लेकिन लेवल वाइज ट्रेवर्सल करूँगा, ठीक है। ये पलट भी सकता है, कोई दिक्कत नहीं है ना, थ्री से टू भी हो सकता है, है ना, मतलब उल्टा भी ट्रेवर्सल कर सकते हो तुम, लेकिन लेवल वाइज होना चाहिए, मतलब one three two six five four, ठीक है। ये अभी भी LevelOrderTraversal ही है, लेकिन लेवल वाइज होना चाहिए ट्रेवर्सल। एक लेवल के सारे नोड्स एक क्लस्टर में होने चाहिए, दूसरे लेवल के सारे नोड दूसरे क्लस्टर में होने चाहिए, उस हिसाब से। अब लीट कोड में अगर तुम इसका प्रॉब्लम देखो तो उसमें उन्होंने क्या बोला है ना, हम लीट कोड के थ्रू ही कर, हम, हम लीट कोड में ही सॉल्व करने वाले हैं इस प्रॉब्लम को recursive तरीके से। उसमें उन्होंने क्या बोला है कि जो तुमको रिटर्न करना है ना, वो एक टू डी मैट्रिक्स के फॉर्म में रिटर्न करना है, जो तुम्हारा आउटपुट होगा। वो टू डी मैट्रिक्स क्या है, देखो वो ऐसी दिखनी चाहिए, ये है तुम्हारा आउटपुट और यहाँ से ये ऐसे वेक्टर निकले, मतलब वेक्टर ऑफ वेक्टर, ठीक है। ये क्या है वेक्टर ऑफ ज़ीरो, ये क्या है वेक्टर ऑफ वन, ये क्या है वेक्टर ऑफ टू। यहाँ से एक नया वेक्टर निकला जिसमें इस लेवल का इन्फॉर्मेशन है, यहाँ से एक नया वेक्टर निकला जिसका इस लेवल का इन्फॉर्मेशन है, और इस पोजीशन पे लेवल थ्री का इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। ये लेवल वन, ये लेवल टू और ये लेवल थ्री, हमको ऐसे रिटर्न कराना है टू डी मैट्रिक्स के फॉर्म में। अब इसको रिकर्सिवली कैसे करें, सोचो, बहुत सिंपल है, ज़्यादा कुछ है नहीं। Recursion है ना, recursion यूज़ करना तो हम हमेशा तीन ही चीज़ करते हैं। जैसे recursion playlist में मैंने क्या बताया हर बार, सबसे पहले क्या है बेस कंडीशन, दूसरा क्या है recursive रिलेशन, और तीसरा क्या है टास्क। अब मान के चलो तुम्हारे पास ये एक पूरा ग्राफ है, ठीक है, ये एक पूरा ग्राफ है, तो इसमें ये जो टास्क है क्या वो रिपीटेटिव है? ऑब्वियसली रिपीटेटिव है, ठीक है। अगर तुम्हारे पास ये ग्राफ है तो इसमें ये जो लेवल है इसमें सेम काम करना है, है ना। अब ये एक नया सब प्रॉब्लम है, इसका लेफ्ट सब ट्री और इसका राइट सब ट्री, उसमें भी सेम प्रॉब्लम है, और इसका जो राइट सब ट्री है वो भी एक सब प्रॉब्लम है, उसमें भी हमें सेम चीज़ करना है जो मेन प्रॉब्लम में कर रहे हैं, वहाँ भी LevelOrderTraversal करना है, यहाँ भी LevelOrderTraversal करना है इसके सब ट्रीज में, है ना। तो सब प्रॉब्लम कैसे छोटे होते जा रहे हैं, बट काम मेरा वही है, इसलिए मुझे recursive का आइडिया आया, समझ रहे हो। तो थोड़ा बहुत हिंट तो आ गया होगा कि जो recursive रिलेशन होगा तुम्हारा, जो recursive रिलेशन होगा उसमें एक चीज़ तो होगी, तुम क्या करोगे, इस ट्री को भी बुलाओगे और इस ट्री को भी बुलाओगे, मतलब तुमने जो भी काम करना है कर लिया, ठीक है। तुमने अपने फिर लेफ्ट सब ट्री को बुलाया और फिर राइट सब ट्री को बुलाया, दोनों में सेम चीज़ करने को बोलोगे तुम, तो recursive रिलेशन तो सेट है तुम्हारा। Recursive रिलेशन में क्या है, तुम्हें नोड का लेफ्ट भेजना है और नोड का राइट भेजना है कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन के साथ। वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन क्या है, देखो तुम्हारे पास यहाँ पे दो चेंजिंग चीज़ें हैं, उन चीज़ों को ध्यान दो, वही चीज़ चेंज होंगी थ्रू आउट द प्रॉब्लम। एक, एक तो रूट, देखो इस प्रॉब्लम में, मेन प्रॉब्लम में रूट ये है, इस सब प्रॉब्लम में रूट ये है, इस सब प्रॉब्लम में रूट ये है, ये वाले सब प्रॉब्लम में रूट ये है, यहाँ पे ये है और इस सब प्रॉब्लम में ये है, ठीक है। तो रूट चेंज होता जाएगा तुम्हारा हर recursive कॉल में, ये बात समझ गए। दूसरी चीज़ क्या चेंज होंगी तुम्हारी, लेवल, सबसे पहले तुम्हें इसको बताना है कि ये लेवल वन है। तुम्हारे आउटपुट में तुम ये कैसे डिफाइन करोगे कि वन इसको बिलोंग करता है, टू थ्री इसको बिलोंग करता है, फोर फाइव सिक्स इसको बिलोंग करता है। ये एक लेवल है, राइट। तो तुम्हें ये लेवल भी चेंज होंगे, तो तुम्हारे पास दो चीज़ें चेंज होंगी। तुम शुरुआत करोगे किससे, एक रूट से और जीरोथ लेवल से, ठीक है। तो वहाँ से हम अपना कोड लिखना शुरू कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि मान के चलो मैं इसको बोल देता हूँ BFS, ठीक है। यहाँ पे तुम शुरू करोगे रूट से और लेवल से। ये रूट क्या होगा, ये वाला रूट, और लेवल शुरू में क्या होगा तुम्हारा, ज़ीरो। ज़ीरो से शुरू कर रहे हो, राइट। तुम्हें वन से शुरू करना है तो वन से शुरू कर लो, उस हिसाब से तुम्हें डील करना पड़ेगा आगे, है ना। मैं ज़ीरो से शुरू कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब ये कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे ज़ीरो बोल रहा हूँ, यहाँ एल वन बोल रहा हूँ, या एल वन मुझे ज़्यादा ईजी लग रहा था समझाना, इसलिए मैंने एल वन बोला, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं लेवल ज़ीरो से शुरू करूँगा क्योंकि ज़ीरो बेस इंडेक्सिंग, क्योंकि ज़ीरो बेस इंडेक्सिंग होती है एरेज में, इसलिए लेवल ज़ीरो से शुरू कर रहा हूँ मैं, टू मेक थिंग्स ईजियर, ठीक है। तो ये मेरा मेन Recursive कोड है। चलो मेरे को Recursive रिलेशन का थोड़ा बहुत आइडिया हो गया। बेस कंडीशन सोच लेते हैं। बेस कंडीशन क्या होनी चाहिए तुम्हारी? देखो लेवल तो कितना भी हो सकता है, है ना, लेवल का कोई बेस कंडीशन नहीं है। रूट क्या हो सकता है तुम्हारा, स्मॉलेस्ट वैलिड इनपुट। तुम्हारे पास इनपुट क्या है, रूट, है ना, तुम्हारे पास सिर्फ रूट है, तो ये स्मॉलेस्ट वैलिड वैल्यू क्या हो सकती है उसकी, वो हो सकती है नल, ठीक है। तो अगर रूट, ठीक है, मैं इसको वॉइड रखूँगा, ग्लोबल डिक्लेयर कर दूंगा मैं टू डी वेक्टर को और इसको वॉइड कर दूंगा, ठीक है। If root is equal to null, अगर ये नल है तो क्या कर जाओ, रिटर्न कर जाओ। भाई तुम कुछ कर ही नहीं सकते यहाँ पे, भाई तुम क्या LevelOrderTraversal करोगे अगर तुम्हारा रूट ही नल है, है ना। तो यहाँ पे तुम कुछ कर नहीं सकते। अब तुम्हारा टास्क आया, ठीक है। अब तुमने शुरू किया प्रॉब्लम, है ना। अब तुमने शुरू किया प्रॉब्लम, तुम्हारे पास मेन प्रॉब्लम ये है, ठीक है। तुम्हारे पास एक एम्प्टी टू डी वेक्टर है, एम्प्टी टू डी वेक्टर है, और तुम्हारे पास एक लेवल है, ठीक है। और तुम्हारा जो एम्प्टी टू डी वेक्टर है वो अभी वहाँ पे कुछ भरा नहीं है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे कुछ भी भरा नहीं है, ये एम्प्टी है अभी। अब तुम जिस भी लेवल पे हो, है ना, मान के चलो अभी तुम लेवल ज़ीरो पे शुरू कर रहे हो तो ठीक है, इसके बाद तुम लेवल वन पे आओगे, इसके बाद तुम लेवल टू पे आओगे, इसके बाद तुम लेवल थ्री पे आओगे। अगर जो तुम्हारा करंट लेवल है, तुम्हारा जो करंट लेवल है वो तुम्हारे आउटपुट वेक्टर से बड़ा है, मतलब वो लेवल अभी भरा ही नहीं है, है ना। तुम जब भी भरते जाओगे आंसर में, है ना, तुम यहाँ पे ज़ीरो भरोगे तुम, है ना, फिर ज़ीरो के यहाँ पे कुछ एरे होंगे, है ना, फिर वन के यहाँ पे एक एरे होगा, फिर टू के यहाँ पे एक एरे होगा, ठीक है। और ये क्या लेवल्स हैं, है ना, ये लेवल से तुम डिसाइड कर सकते हो इंडेक्स कि ये जीरोथ लेवल का है, ये वन ये फर्स्ट लेवल का है और ये सेकंड लेवल का है, ठीक है। लेकिन तुमने जैसे चेक किया कि तुम्हारा जो लेवल है वो तुम्हारे आउटपुट के साइज से या तो वो इक्वल है या बड़ा है, मतलब वो लेवल अभी फिल ही नहीं हुआ है, राइट। तो तुम वहाँ पे क्या कर दो, एक एम्प्टी वेक्टर पुश कर दो। भाई कुछ भरने के लिए कुछ एम्प्टी वेक्टर पुश करोगे, राइट, ये तो कहाँ पुश करोगे तुम। अगर वो लेवल फर्स्ट टाइम फिल हो रहा है तो, तो वहाँ पे तुम्हें कंटेनर तो देना पड़ेगा ना, तो वही करोगे तुम। अगर if level is greater than और इक्वल टू आउटपुट बोल देता हूँ, ठीक है, आउटपुट डॉट साइज If level is greater than और equal to output dot size, तो मैं क्या करूँ, आउटपुट में आउटपुट डॉट पुश एक एम्प्टी वेक्टर पुश कर दूंगा मैं। और अगर नहीं है ऐसा, मतलब वो लेवल ऑलरेडी फिल्ड है, इसका मतलब देखो ये क्या है, इस इंडेक्सिंग के हिसाब से लेवल वन है, है ना, यहाँ पे लेवल टू से कंफ्यूज मत होना, ये लेवल वन है जीरो बेस इंडेक्सिंग के हिसाब से, ठीक है। ये एक सब प्रॉब्लम है, इसके लिए लेवल वन है, और ये भी एक सब प्रॉब्लम है, इसके लिए भी लेवल वन है, ठीक है। तो तुम जब यहाँ पे आओगे तुम एम्प्टी वेक्टर पुश करोगे, और जब तुम इस सब प्रॉब्लम आओगे तब वो एम्प्टी वेक्टर पुश करने की जरूरत नहीं, क्योंकि उस लेवल पे, उस इंडेक्स पे आउटपुट के ऑलरेडी टू फिल्ड है, ठीक है। और तुम इस सब प्रॉब्लम में, तुम इस रूट में हो, तो तुम्हें बस क्या करना है, रूट की वैल्यू को पुश करना है यहाँ पे। तो ये हो जाएगा आउटपुट ऑफ लेवल, है ना, मतलब किस इंडेक्स में पुश होने वाला है ये, पुश बैक, क्या पुश, है ना। देखो जब तुमने ये फिल कर दिया तो आउटपुट में एक एम्प्टी वेक्टर ऑलरेडी आ चुका है। इस टाइम यहाँ पे level won't be greater than और equal to output dot size, क्योंकि यहाँ तक आते आते आउटपुट का साइज बढ़ चुका है, है ना, मतलब ये लेवल ऑलरेडी ट्रेवर्स हो चुका है, ये लेवल पे ऑलरेडी कुछ वैल्यू है, इसलिए तुम यहाँ पे कोई एम्प्टी वेक्टर पुश नहीं करोगे, यहाँ पे सीधे थ्री की वैल्यू पुश कर दोगे, ठीक है। ये क्या था तुम्हारा, ये क्या था तुम्हारा टास्क, ठीक है, ये तुम्हारा टास्क हो गया, बेस कंडीशन हो गई, recursive रिलेशन लिख लेते हैं बस, छोटी सी है recursive रिलेशन। तो BFS, अब तुमने देखो ये चीज़ करी तुमने रूट के लिए, तो तुमने बोला कि भाई ये चीज़ अगर मैंने रूट के लिए करी तो सेम चीज़ तुम इसके लिए भी कर लो, इस लेवल का तो मैंने हैंडल कर लिया, इस लेवल का तो मैंने हैंडल कर लिया। तुम देखो शुरुआत करोगे M T two D vector से, राइट, तुम यहाँ पे एक एम टी पुश करोगे और उसके बाद वन की वैल्यू जाएगी। उसके बाद तुम क्या बोलोगे कि भाई लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री तुम लोगों को भी मैं सेम चीज़ भेज रहा हूँ, है ना, आउटपुट भेज रहा हूँ और एक लेवल एक्स्ट्रा भेज रहा हूँ, लेवल प्लस वन करके भेजूंगा। भाई तुम्हारा नेक्स्ट लेवल है, राइट, मेरा लेवल ज़ीरो था, तुम्हारा लेवल वन होगा, तुम लोग अपना हैंडल कर लेना। तो उन्होंने बोला ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे हम रूट ऑफ सबसे पहले क्या करेंगे, लेफ्ट बोल देते हैं, अगर तुम्हें लेफ्ट से ट्रेवर्सल शुरू करना है तो, और लेवल प्लस वन और B F S root of right और लेवल प्लस वन, ठीक है। बहुत गंदी हैंडराइटिंग में लिखा है, अभी मैं अच्छे से कोड करूंगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, बट I hope ये समझ में आया होगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ इसमें, है ना। टास्क क्या था मेरा, recursive रिलेशन क्या था और बेस कंडीशन क्या थी, तीनों चीज़ होनी चाहिए तभी तुम्हारा recursive कोड काम करेगा। चलो इसको अच्छे से कोड कर लेते हैं, ठीक है। तो कोड करते हैं। अब कोड करने से पहले मैंने कुछ चीज़ें ऑलरेडी इनिशियलाइज कर ली हैं, जैसे कि जो टू डी वेक्टर है आउटपुट, है ना, एक हेल्पर फंक्शन बना लिया है जिसमें मैं दो चीज़ें भेज रहा हूँ, एक रूट भेज रहा हूँ और एक लेवल भेज रहा हूँ। लेवल शुरू करेंगे हम ज़ीरो से और रिटर्न करेंगे आउटपुट, ठीक है। अब यहाँ पे हम मेन कोड लिखना शुरू करेंगे जो कि हमारा recursive कोड है। सबसे पहले क्या आएगा, बेस कंडीशन।
सबसे पहले क्या आएगा, बेस कंडीशन, ठीक है। क्या होगा वो, if root is equal to null pointer, अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो क्या करना है, रिटर्न कर जाना है, क्योंकि ये वॉइड टाइप है ना, तो रिटर्न कर सकते हो एज इट इज़. अब यहाँ पे क्या आएगा तुम्हारा task, if level is greater than और equal to output dot size, ठीक है। अगर ऐसा है तो क्या करना है, output dot push back, output dot push back, क्या पुश बैक करना है मुझे, एक एम्प्टी वेक्टर, ठीक है, वेक्टर ऑफ इंट और एम्प्टी ब्रैकेट, ठीक है। ये मैंने एक एम्प्टी वेक्टर पुश कर दिया। अब अगर ऐसा नहीं है, अब अगर ऐसा नहीं है तो लेवल ऑलरेडी फिल हो चुका है, ठीक है। तुम बस उस, उस लेवल में अपने करंट रूट की वैल्यू डाल दो, मतलब output dot sorry output of level, है ना, output of level dot push back, ठीक है, output of level dot push back, ये क्या होना चाहिए, रूट ऑफ वेल, ठीक है, रूट ऑफ वेल। अब इसके बाद क्या होगा तुम्हारा recursive रिलेशन, ठीक है। इसके बाद क्या होना चाहिए तुम्हारा recursive रिलेशन। Recursive रिलेशन क्या होगा, हेल्पर फंक्शन, है ना, हेल्पर फंक्शन। और हेल्पर फंक्शन में तुम क्या भेजोगे, दो चीज़ें भेजोगे, रूट का लेफ्ट और लेवल प्लस वन, ठीक है, लेवल प्लस वन, और सेम चीज़ करोगे राइट के साथ, है ना। तो इसको कॉपी कर लेता हूँ और इसको तुम क्या करोगे, राइट के साथ भेज दोगे, ठीक है। ये हो गया तुम्हारा, और कुछ तो नहीं करना है, हाँ और कुछ नहीं करना है। ओ सॉरी, थोड़े से टाइपो हो गए हैं, ठीक है। तो ये एक्सेप्ट हो गया, इसको सबमिट कर देते हैं। तो आई होप समझ में आया होगा, है ना, सबमिट तो हो गया है। अब इसके बाद हम देखेंगे आइटरेटिव वर्जन, ठीक है। आइटरेटिव वर्जन बहुत फेमस है, उसका कोड बहुत ध्यान से समझना, वो बहुत जगह यूज़ होने वाला है। Recursive उतना यूज़ नहीं हो सकता है, बट कभी इंटरव्यू में पूछ लिया तो उसके लिए मैंने बता दिया, बट आइटरेटिव वर्जन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो ध्यान से देखना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।